नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट corruption 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के तहत बिहार राज्य सूचना आयोग या किसी भी राज्य के सूचना आयोग के लोक सूचना पदाधिकारी के खिलाफ किस प्रकार हम लोग प्रथम अपील दायर कर सकते हैं। चलिए, जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें, जिससे हर तरह के आरटीआई से संबंधित, भ्रष्टाचार से संबंधित, लोकायुक्त से संबंधित हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे तथा इसे एक लाइक अवश्य कर देंगे तथा एक शेयर अवश्य करेंगे, जिससे हर भारतीय को इसकी जानकारी आसानी से हो सके और भ्रष्टाचार के खिलाफ आरटीआई का प्रयोग कर सूचना आयोग से भी संबंधित सूचना आसानी से प्राप्त कर सके। चलिए, मैंने बिहार राज्य सूचना आयोग के लोक सूचना पदाधिकारी के खिलाफ यहाँ प्रथम अपील दायर किया है। आप लोग भी इस प्रकार सूचना मांगकर प्रथम अपील दायर कर सकते हैं, यदि लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा भी सूचना नहीं दी जा सकती है। इसे टाइप करा सकते हैं या आप साफ से हाथ से भी आप लोग सादे कागज़ पर प्रथम अपील हेतु प्रपत्र छः दायर कर सकते हैं। सेवा में प्रथम अपीलीय प्राधिकार सह विधि पदाधिकारी, सूचना आयोग के प्रथम अपीलीय प्राधिकार विधि पदाधिकारी होते हैं, इसे ध्यान रखेंगे। आप लोग अपने अपने सूचना आयोग का पता लिखेंगे। महाशय, मैंने प्रपत्र क द्वारा दिनांक इतना को, जिस भी दिनांक को आपने सूचना मांगी हो, लोक सूचना पदाधिकारी सूचना आयोग बिहार पटना को आवेदन प्रेषित किया था, लेकिन तीस दिनों के अंदर मुझे कोई सूचना प्रदान नहीं की गई। ससमय कोई निर्णय प्राप्त नहीं होने पर क्षुब्ध हूँ, इस कारण प्रथम अपील दायर कर रही हूँ। मैंने अपने माँ के नाम से यह दायर किया था, इसलिए प्रथम अपील भी माँ के नाम से ही दायर हो रहा है। आप लोग इस प्रकार प्रथम अपील दायर कर सकेंगे। अपील कर्ता अपना नाम लिखेंगे, पूरा पता लिखेंगे। लोक सूचना पदाधिकारी जिसके विरुद्ध अपील है, नाम लोक सूचना पदाधिकारी पीआईओ, अगर उनका नाम जानते हैं तो नाम भी लिख सकते हैं, ना तो लोक सूचना पदाधिकारी या पीआईओ लिख देंगे। पता बिहार सूचना आयोग, सूचना भवन, पटना। चौथा, प्रपत्र को समर्पित करने की तिथि बाईस नौ दो हज़ार बाईस। पांचवा, सूचना का ब्यौरा। मैंने चार बिंदुओं पर सूचना हेतु आवेदन दिलवाया था अपनी मां के नाम से। देखिए आप लोग, पहला था द्वितीय अपील, शिकायतवादों का आदेश डिसीजन जिस प्रक्रिया द्वारा किया जाता है उसका प्रमाणित प्रति उपलब्ध कराएं। दूसरा, धारा 18 के तहत दायर शिकायतवाद में शिकायतकर्ता से पीआईओ का नाम एवं वर्तमान पता जिस नियमों एवं आदेशों के तहत पूछा जाता है उसकी प्रमाणित प्रति दी जाए। तीसरा, क्या सूचना आयोग को धारा अठारह एक के तहत दायर शिकायतवाद में पीआईओ का नाम व वर्तमान पता संबंधित विभाग या कार्यालय से जानने एवं पूछने का अधिकार नहीं है। चौथा, आयोग में दायर शिकायत बाद या द्वितीय अपील के निष्पादन करने का प्रावधान अधिकतम कितने दिनों का है? छह में शुल्क प्रथम अपील हेतु बिहार में दस रुपये का शुल्क है। अपने अपने राज्य के अनुसार से शुल्क लगाएँगे या जिनके पास बीपीएल कार्ड हो, राशन कार्ड हो, वो अपना राशन कार्ड लगा देंगे। मैं गरीबी रेखा से नीचे वाले परिवार से हूँ, मेरा राशन कार्ड संख्या इतना है। सातवां में अपील दायर करने की अंतिम तिथि साठ दिनों का अंदर प्रथम अपील दायर किया जा सकता है या लोक सूचना पदाधिकारी के निर्णय के तीस दिन के बाद आप तीस दिनों तक आप प्रथम अपील दायर कर सकते हैं। अपना हस्ताक्षर, मोबाइल नंबर, अपना स्थान, तिथि अनुलग्नक में लगा देंगे। प्रपत्र के प्रति एवं शुल्क के रूप में या डाक से आपने भेजा हो, डाक रसीद, शुल्क रसीद की प्रति भी लगाएँगे या जो निःशुल्क सूचना लेना चाहते हैं तो राशन कार्ड की प्रति अवश्य लगाएँगे। इस प्रकार कर हम लोग suchna aayog में भी प्रथम अपील दायर कर सकते हैं लोक सूचना पदाधिकारी के खिलाफ। इस चैनल का मैं निर्माण अगेंस्ट करप्शन 99 से किया हूँ। इसमें तीन प्लेलिस्ट बना हुआ है। इसमें एक है अगेंस्ट करप्शन, दूसरा है मस्ट यूज आरटीआई, तीसरा है हेल्थ इज वेल्थ, मतलब स्वास्थ्य ही धन है, क्योंकि भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ने में मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य भी होना मनुष्य को बहुत ज़रूरी है। इस कारण मैंने हेल्थ इज वेल्थ नाम से इस चैनल में प्लेलिस्ट भी बना है। जो स्वास्थ्य से संबंधित जानकारी लेना चाहते हैं वो उस चैनल में जाकर सब्सक्राइब कर प्लेलिस्ट में जाकर हेल्थ इज वेल्थ को भी देखें, जिसमें मैंने नेचुरली रूप से एक्यूप्रेशर से संबंधित या प्राकृतिक चिकित्सा आसानी से करने का बताया है, जिसमें आप लोग आसानी से कुछ सीख कर अपने स्वास्थ्य का लाभ ले सकते हैं। जय हिंद।